तो गाइज़ अगर आपके पास एक जियो का सिम है और यहाँ पे आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे लिखा रहता है कनेक्शन प्रॉब्लम और इनवैलिड एमएमआई कोड, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और दोस्तों अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो यहाँ पे आपको जब भी आप अपने फ़ोन में कोड को, किसी भी कोड को डायल करते हैं तब आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में नेटवर्क कनेक्शन को चेक कर लेनी है। जब आपके फ़ोन में नेटवर्क कनेक्शन नहीं रहता है तब आपको ये प्रॉब्लम आती है। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करने के बाद आपको एक सेटिंग कर लेनी है अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। फ़ोन के सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको जो है नेटवर्क सेटिंग कर लेनी है। सबसे पहले SIM card and phone mobile network पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना सिम सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क करके ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जो है आपके फ़ोन में नेटवर्क जो है वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में जो है फ़ोन का नेटवर्क को सही रखना है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और जब भी आप कोड को डायल कर रहे हैं तो दोस्तों उस टाइम तो आपके फ़ोन में नेटवर्क होना चाहिए, तभी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो पाएगी। तो बस आपको दोस्तों इसके लिए बस नेटवर्क प्रॉब्लम को ही सॉल्व करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो इसी तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।